Started lesson number fifth periodic classification of element. तो हमने देखा था फर्स्ट डोबेराइनर ट्रायर्स। तो डोबेराइनर ट्रायर्स ने क्या किया था कि 1870 में जितने भी एलिमेंट्स वहाँ पर डिस्कवर हुए थे उन्होंने एक ग्रुप में थ्री थ्री एलिमेंट्स एटॉमिक के हिसाब से इंक्रीज वन बाय वन रखते गए। तो यहाँ पर देखो नेक्स्ट पेज में टेबल नंबर 5.1, तो यहाँ ना जो डोबेराइनर साइंटिस्ट थे उन्होंने थ्री ग्रुप बनाए थे, बाकी ग्रुप बनाने में वो अनसक्सेसफुल रहे। ग्रुप बनाने के बाद उन्होंने एलिमेंट्स को एटॉमिक के मास के बेस पे वन बाय वन रखते गए। तब उन्होंने मालूम चला है कि जो मिडल वाला जो एलिमेंट्स है उसका जो एटॉमिक मास है बाकी के दो एटॉमिक मास के एवरेज के बराबर होता है, पर वो कहाँ तक सीमित रहा, थ्री ग्रुप तक ही सीमित रहा, बाकी के आगे के ग्रुप में ऐसा कुछ हुआ नहीं। तो इसलिए वो पीरियोडिक जो एलिमेंट्स का जो क्लासिफिकेशन बनाने में वो क्या हो गए, अनसक्सेसफुल रहे। बट उनके बाद बहुत सारे साइंटिस्टों ने सर्च करना स्टार्ट कर दिया, कंटिन्यू ही रखा। तब न्यूलैंड, न्यूलैंड जो एक जर्मन साइंट केमिस्ट थे, जर्मन केमिस्ट यानी कि 1863 में John Newland English scientist arrange then the non elements in order to increase the atomic mass, यानी कि उन्होंने भी अरेंज किया एक टेबल बनाना। तो उन्होंने जो एटॉमिक मास के हिसाब से वन बाय वन रखते गए, बट उन्होंने एट ग्रुप बनाए थे जो म्यूजिक के नाम पे जाने जाते थे उस टाइम, तो सा रे गा मा पा दा नी। तो इसलिए उनका जो एट ग्रुप का नाम क्या रखा गया, लॉ ऑफ ऑक्टावास, और न्यूलैंड ने बनाया, इसलिए इस टेबल को हम क्या किस नाम से जानते हैं, न्यूलैंड लॉ ऑफ ऑक्टावास के नाम से जाने जाते हैं। जब न्यूलैंड ने ये ग्रुप बनाना स्टार्ट किया तब 56 एलिमेंट्स डिस्कवर हो गए थे। उसके बाद कितने एलिमेंट, तो तब उन्होंने किस एलिमेंट से स्टार्ट किया था, हाइड्रोजन से स्टार्ट किया था, उसके बाद थोरियम पे उन्होंने ख़त्म कर दिया था। <clears throat> वैसे ही जब टेबल में एटॉमिक्स को एक बार ग्रुप में वन बाय वन रखते गए तब उन्होंने देखा कि एट नंबर का जो एलिमेंट्स है वो यानी ऊपर वाला एलिमेंट सेवन नंबर का जो एलिमेंट्स के उसकी जो प्रॉपर्टीज़ है वो कैसी हुई, सेम। तो उन्होंने स्टेटमेंट दिया था कि एट नंबर का जो एलिमेंट्स है यानी he found that the every eight elements had a properties similar to that of the first, यानी कि जो उन्होंने बोला था कि एट नंबर का जो एलिमेंट्स की जो प्रॉपर्टीज़ है यानी उसके आगे वाले एलिमेंट्स के प्रॉपर्टीज़ से उसकी जो प्रॉपर्टीज़ है उन दोनों की प्रॉपर्टीज़ कैसी है, सेम है। तो यहाँ पर देखो एट नंबर में कौन है, सोडियम, तो सोडियम और, और उसके आगे वाला कौन है, लिथियम, तो सोडियम और लिथियम की प्रॉपर्टीज़ कैसी है, सेम है। तो उन्होंने एक ऐसा स्टेटमेंट दे दिया। तो उन्होंने देखा था कि यहाँ पर के एट नंबर का जो एलिमेंट है यानी कि जो सेवन नंबर के सिमिलर प्रॉपर्टी से मिलते आते, बट वो कहाँ तक सीमित रहा, ये सब कैल्शियम तक ही सीमित रहा। उसके बाद आगे कुछ ऐसा हुआ नहीं कि जो एट नंबर की जो प्रॉपर्टीज़ थी वो सेवन नंबर से मिल गया है, इसलिए वो भी इस तरह से एलिमेंट का क्लासिफिकेशन बनाने में क्या हो गए, अनसक्सेसफुल है। उसके बाद मेंडेलीफ आए, तो मेंडेलीफ कौन थे, तो मेंडेलीफ एक साइंटिफिक साइंटिस्ट थे, तो जिन्होंने एटॉमिक मास को वन बाय वन एलिमेंट्स को रखा गया था, जब उन्होंने काम स्टार्ट किया तब कितने एलिमेंट्स के बारे में जानते थे, तब 63 एलिमेंट्स डिस्कवर हो गए थे। उन्होंने सारे एलिमेंट्स के नाम एक कार्ड पे 63 कार्ड लिए और सारे एलिमेंट्स के नाम लिखे, और सारे कार्ड्स पे उसकी जो प्रॉपर्टीज़ और उसकी जो chemical properties one by one atomics को मास के हिसाब से वो रखते गए। जिसकी प्रॉपर्टीज़ सेम थी उनको एक ग्रुप में रखा गया, जिसकी अलग थी उसको दूसरे ग्रुप में रखा गया। तो ऐसा करते करते दीवार पे चिपकाते गए। दीवार चिपकाने के बाद बहुत सारे एलिमेंट्स वो टेबल में अपना स्थान, अपना प्लेस बना चुके थे। बाद में इस तरह से उन्होंने टेबल बनाया और देखो यहाँ पर देख सकते हो गैप थे, तो उन्होंने गैप में क्या किया था, गैप में उन्होंने बोला था कि अभी बहुत ज़्यादा ऐसे एलिमेंट्स है जो डिस्कवर्ड हुए नहीं है, बट जैसे ही जैसे डिस्कवर होते रहेंगे वैसे वैसे वो यहाँ पर खाली कोई जगह है वहाँ पर अपना स्थान प्लेस बना लेंगे। और धीरे धीरे ये जो बोला था वो स्टेटमेंट बहुत फ्यूचर के बाद उन्होंने ये क्या हो गया, राइट हो गया, क्योंकि बहुत टाइम के बाद और जो गैप है उस गैप का ग्रुप का नाम रखा गया था संस्कृत नाम के ऊपर इका। तो जैसे ही स्कैंडियम, गैलेनियम और जर्मेनियम जैसे एलिमेंट्स डिस्कवर हुए तब उनकी जो प्रॉपर्टीज प्रॉपर्टीज़ थी वो एका बोरॉन, एका एल्यूमिनियम और एका सिलिकॉन के सिमिलर प्रॉपर्टीज़ के सेम मिलती आई थी। इसलिए जो गैलेनियम था वो एका एल्यूमिनियम के प्लेस पे रखा गया। उसके बाद जो स्कैंडियम है कहाँ रखा गया, एका बोरॉन के प्लेस पे रखा गया। उसके बाद यहाँ पर गए जर्मेनियम, तो जर्मेनियम कहाँ पर रखा गया, एका सिलिकॉन की प्रॉपर्टीज़ में रखा गया। तो यहाँ पर देख सकते हो फाइव पॉइंट फाइव यहाँ पर टेबल दिया हुआ है। उसके बाद लिमिटेशन, तो मेंडेलीव की लिमिटेशन कौन सी थी कि तो मेंडेलीव ने जो पीरियोडिक टेबल बनाया था उसमें हाइड्रोजन का जो प्लेस था वो डिसाइड कर चुके नहीं थे, ये उसकी फर्स्ट लिमिटेशन थी। यानी no fix position can be given to the hydrogen in periodic table, this was the first limitation of Mendeleev periodic table. यानी कि उसकी जो पोजीशन हम डिसाइड कर सके नहीं हाइड्रोजन की, ये मेंडेलीव की फर्स्ट लिमिटेशन थी। उसके बाद isotopes first discover long after Mendeleev has a propose is a periodic classification element. यानी कि जो अपना क्लासिफिकेशन एलिमेंट्स, जो एलिमेंट्स का पीरियोडिक टेबल दे चुके थे, तब थोड़े टाइम के बाद यानी लॉन्ग टाइम के बाद आइसोटॉप्स क्या हो गए, डिस्कवर्ड हुए। और आइसोटॉप डिस्कवर होने के बाद जो एलिमेंट्स के जितने भी आइसोटॉप्स थे, जिस एलिमेंट्स के जो आइसोटॉप थे उनकी प्रॉपर्टी सेम थी, बट उसके जो एटॉमिक मास था वो कैसा था, डिफरेंट था। इस वजह से वहाँ पर जो किस ग्रुप में रखा जाए किस ग्रुप में नहीं रखा जाए वो भी एक मेंडेलीव के लिए चैलेंज बन गया। फिर मेंडेलीव ने क्या किया था कि एटॉमिक मास को वन बाय वन एलिमेंट्स में जाओगे तो इंक्रीज होना चाहिए, पर वहाँ पर मेंडेलीव ने यहाँ पर भी जो देखो यहाँ पर लास्ट ग्रुप में कोबाल्ट और निकल, तो कोबाल्ट की जो एटॉमिक मास कितना है 58.9 और निकल का कितना है 58.7 है। तो वहाँ पर भी ये क्या हो गए, अनसक्सेसफुल है, क्योंकि उन्होंने क्या किया कि कोबाल्ट को पीछे आना चाहिए बट वो निकल के आगे रख दिया। क्यों रख दिया एक ही ग्रुप में, क्योंकि कोबाल्ट और निकल की प्रॉपर्टीज़ कैसी है, सेम थी, इसी वजह से उनको एक ग्रुप में रखा गया।
तो ये सारे से मेंडेलीव की लिमिटेशन। फिर making order out of chaos the modern periodic table, यानी कि अभी एक नया मॉडर्न जो मेंडेलीव ने पीरियोडिक टेबल बनाया था उसके आधार पे जो बनाया था उसके थोड़ा बहुत चेंज करके हमने मॉडर्न पीरियोडिक टेबल बनाया। तो किसने बनाया था? हेनरी मोस्ले ने। तो हेनरी मोस्ले में अभी तक जो लोग मेंडेलीव, डोबेनर और न्यूलैंड थे उन्होंने एटॉमिक मास के इंक्रीज के हिसाब से एलिमेंट्स को रखा गया था। पर मॉडर्न पीरियोडिक टेबल में एटॉमिक नंबर, एटॉमिक नंबर यानी कि जिसका फर्स्ट नंबर है उसको फर्स्ट नंबर पे, जिसका एटॉमिक नंबर टू है तो उसको दो, दो नंबर पे, जिसका एटॉमिक नंबर थ्री है तो उसको थ्री नंबर पे, इस तरह से सारे एलिमेंट को एटॉमिक नंबर के हिसाब से रखा गया। यानी कि एटॉमिक मास की जगह आप कौन आ गया? एटॉमिक नंबर आ गया। तो नियर इसी वजह से तो मॉडर्न पीरियोडिक टेबल का स्टेटमेंट है properties of elements are periodic function of their atomic number, यानी कि जो एलिमेंट्स की जो प्रॉपर्टीज होती है वो एटॉमिक नंबर का क्या है, एक फंक्शन है। फिर एटॉमिक नंबर की जो साइन है उसको हम क्या बोलते हैं, जेड बोल दिया जाता है। ठीक है, तो ये हमारा मॉडर्न पीरियोडिक टेबल है जो आज हम यूज़ कर रहे हैं। उसके बाद position of elements in the modern periodic table. The modern periodic table has a 18 vertical column known as groups. तो हम 18 कॉलम्स को किस नाम से जानते हैं? ग्रुप के नाम से। And 7 vertical horizontal rows known as a period, यानी कि जो रोज है उसको हम किस नाम से जानते हैं? पीरियड के नाम से जाने जाते हैं। Let us see what decided the placing on of element in a certain group और पीरियड। तो किस तरह से आप डिसाइड करोगे किस एलिमेंट को ग्रुप में रखना है और किसको पीरियड में रखना है। तो you will find that the all the elements contain the same number of valence electron. Similarly, you will find that the elements present in any one group have the same number of valence electron. यानी कि किसी भी एलिमेंट्स का उसका वैलेंस इलेक्ट्रॉन सेम हो तो उसको एक ग्रुप में रखा जाएगा। तो यानी एक एग्जाम्पल दिया हुआ है कि elements of fluorine and chlorine belong to 17। तो यानी कि देखो यहाँ पर 70 ग्रुप में फ्लोरीन और क्लोरीन को दोनों को साथ में रखा गया है। तो क्यों साथ में रखा गया? क्योंकि उसके जो आउटर मोस्ट सेल्स में नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स है वो कैसे है? सेम है। तो देखो यहाँ पर उसका जो एटॉमिक फ्लोरीन का एटॉमिक नंबर कितना है? 9। तो 9 है तो फर्स्ट आउटर मोस्ट सेल में कितने आएंगे? 2 आएंगे। बाकी के सेल में कितने बचेंगे? 7 इलेक्ट्रॉन। वैसे ही क्लोरीन का जो एटॉमिक नंबर है वो कितना है? 70। तो फर्स्ट आउटर मोस्ट सेल में कितने आएंगे? 2। फिर बाकी के सेल में कितने आएंगे? 8। और 10 और 8 कितने होते हैं? 10। 70 में से 10 गए तो बाकी कितने इलेक्ट्रॉन्स बचे? 70। यानी कि लास्ट सेल में कितने इलेक्ट्रॉन आएंगे? 7। तो दोनों में आउटर मोस्ट सेल्स में नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन कैसे है? 7, यानी कि सेम है। इस वेस के हिसाब से दोनों दोनों एलिमेंट्स को एक ही ग्रुप में रखा गया था। कौन से ग्रुप में? 17 ग्रुप में। How many electrons do fluorine and chlorine have in their outermost cell? तो आउटरमोस्ट सेल में कितने इलेक्ट्रॉन्स है? 7। Hence we can say that the groups in a periodic table signify an identical outermost cells electronic configuration. On other hand, the number of cells increase as we go down the group. यानी कि ग्रुप में आप एलिमेंट्स के हिसाब से वन जैसे जैसे ना नीचे जाओगे वैसे वैसे आउटर मोस्ट सेल से नंबर ऑफ वो क्या होते रहेंगे, बढ़ते रहेंगे। क्यों बढ़ते रहेंगे? क्योंकि उसका जो एटॉमिक मास, एटॉमिक नंबर है वो इंक्रीज होते हैं, इसी वजह से आउटर मोस्ट सेल्स के जो नंबर है वो भी क्या होते रहेंगे, इंक्रीज इंक्रीज होते रहेंगे। There is an anomaly when it comes to position of hydrogen because it can be placed either in group 1 or group 17 in the first period. यानी कि जो इसी बेस के आधार पे जो हाइड्रोजन का प्लेस ग्रुप नंबर 1 और ग्रुप नंबर 70 में रखा गया है। Can you why, can you say why? तो क्यों रखा गया था? You will find that these elements do not have the same number of valence electron. क्यों? क्योंकि हमने देखा है कि, कि कुछ ऐसे एलिमेंट्स है जो ऐसे एलिमेंट्स के जो नंबर ऑफ वैलेंस इलेक्ट्रॉन है वो सेम नहीं है, but they contain the same number of shells. उसके जो वैलेंस इलेक्ट्रॉन में आउटर मोस्ट सेल्स में नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन सेम ना हो, बट जो आउटर मोस्ट सेल है, आउटर मोस्ट सेल की जो नंबर है वो कैसा था, सेम था। इलेक्ट्रॉन की जो नंबर है वो सेम नहीं हो, होगा तो भी चलेगा, बट एक ही ग्रुप में आउटर मोस्ट सेल के नंबर कैसे है, सेम है, इसलिए उनको ग्रुप नंबर 1 और ग्रुप नंबर 70 यानी एक ही पीरियड में रखा गया है। You also observe that the number of valence electrons increase by 1 unit. जैसे जैसे आप एलिमेंट्स को वन बाय वन आगे बढ़ोगे तब आउटर मोस्ट सेल्स के इलेक्ट्रॉन है वो भी इंक्रीज होते रहेंगे। As the atomic number increase by 1 unit and moving from left to right in a period, आप पीरियड में लेफ्ट टू राइट यानी कि देखो यहाँ पर पीरियड बोला गया है कि फर्स्ट पीरियड सेकंड पीरियड, यानी कि पीरियड में आप लेफ्ट टू राइट जाओगे, जैसे कि हाइड्रोजन से हीलियम जाओगे तब आपको जो आउटर मोस्ट सेल्स है वो भी इंक्रीज होते रहेंगे पीरियड में। और we see can that the atoms of the different elements with the same number of occupied shells are placed in the same period, यानी कि जिसके डिफरेंट एलिमेंट जो उनके जो आउटर मोस्ट सेल्स है सेम है तो भी उनको एक ही पीरियड में रखा गया। तो एक ही पीरियड में कौन से रखा गया था? Sodium, magnesium, aluminium, silicon, phosphorus, sulphur, chlorine and argon. ये जा रहे सारे के सारे एलिमेंट्स है उसके आउटर मोस्ट सेल से की जो नंबर है वो क्या है, सेम है, इसलिए इसको पीरियड नंबर 3 में रखा गया है। <clears throat> Since the electrons in the atoms of these elements are filled K, L and M shells, जो भी इलेक्ट्रॉन्स होते हैं उसके जो एटम्स होते हैं जो उसके सेल में कितने, फर्स्ट सेल कौन सा नाम है के, सेकंड एल और थर्ड सेल कौन सा होता है M. Write the electronic configuration of these elements and confirm the above statement. Each period marks a new elect-, electronic shell getting a field. यानी कि पीरियड में आप जैसे ही जैसे एलिमेंट्स के हिसाब से लेफ्ट टू राइट जाओगे वैसे वैसे आउटर मोस्ट सेल की जो नंबर है वो कैसे होते रहेंगे, इंक्रीज होते रहेंगे। तो how many elements are there in a first, second, third और फोर्थ पीरियड। तो कितने elements first period, second period, तो यहाँ एक फॉर्मूला दिया हुआ है। तो we can explain the number of elements in this period based on how electrons are filled into a various cells. So we will study the details of in their higher classes. आपको इसके बारे में हायर हायर क्लासेस में क्या करना पड़ेगा, स्टडी करना पड़ेगा।
But recall that the maximum number of electrons that can be accommodated in the cells depends on the formula of 2n square where n, in, n is the number of given cells from the nucleus. यानी कि किस बेस पे रखा गया था, किस फॉर्मूले के आधार पे रखा गया, टू एन स्क्वायर। जैसे कि यहाँ पर दिया हुआ के सेल, तो के सेल यानी फर्स्ट सेल है, तो एन की जगह वन कर दो तो फॉर्मूला क्या था, टू एन स्क्वायर। एन की जगह वन करोगे तो वन का स्क्वायर कितना होता है, वन वन जा वन, तो टू वन जा टू। यानी कि फर्स्ट पीरियड में कितने एलिमेंट्स आएंगे, दो। फिर एल सेल में कितने आएंगे, तो एल वो नंबर किसका है, सेल, सेल का सेकंड नंबर है, यानी कि एन की जगह टू को तो टू का स्क्वायर क्या होता है, फोर, और फोर टू जा एट, यानी कि सेकंड पीरियड में कितने एलिमेंट्स आएंगे, एट। उसके बाद एम सेल, तो एम सेल का जो नंबर है वो कितना है, थ्री है, तो थ्री का स्क्वायर क्या होता है, नाइन, और नाइन टू जा eighteen. But outer most shell को कंप्लीट करने के लिए कितने कितने इलेक्ट्रॉन की जरूरत होती है हमें, एट इलेक्ट्रॉन की। उस वजह से कि थर्ड पीरियड में भी कितने एलिमेंट्स आएंगे, एट। उसके बाद भी फोर्थ पीरियड में भी एट एलिमेंट्स आएंगे, फिफ्थ पीरियड में भी एट एलिमेंट्स आएंगे, सिक्स में भी एट एलिमेंट्स आएंगे। उस हिसाब से यहाँ पर जो एलिमेंट्स की पोजीशन है वो पीरियड में डिसाइड हो गई। तो position of an element in a periodic table tell us about its chemical reactivity. जो जिसकी एलिमेंट की जो पोजीशन थी पीरियोडिक टेबल में, तो हमें डिस्कस कर चुके हैं किसके बारे में, किस बेस पे लिया गया था, chemical reactivity. As you ever learn, the valence electron determine the kind of the number bonds form by an element. कि इस हिसाब से कि जो भी valence electron the kind the number of the bonds form by an element, यानी कि जो भी एलिमेंट्स बनते हैं उसके बाद यहाँ पर उन दोनों के बीच में क्या बनता है, बॉन्ड बनता है। तो उस हिसाब से उसकी जो वैलेंस इलेक्ट्रॉन की नंबर है वो भी डिसाइड किए जाते हैं। Can you now say why Mendeleev chose the formulate compound as the basics for deciding the position of an element in the table as good one? यानी कि जो कंपाउंड का जो फॉर्मूला लिया हुआ था, क्यों लिया हुआ था टू एन स्क्वायर, क्योंकि जो पोजीशन थी एलिमेंट्स को पीरियड में किस तरह से रखोगे इस आधार पे एक फॉर्मूला लिया गया था टू एन स्क्वायर। तो एन की जगह क्या लिया गया है, एन को क्या बोला गया है, number of outermost shell. The number of outermost shell के हिसाब से यहाँ पर जो एलिमेंट की जो पोजीशन थी पीरियड में, किस पीरियड में लिया जाए, इस हिसाब से इसके लिए बनाना जरूरी था। How would the, how would this lead to elements with similar chemical properties being placed in the same group? यानी कि इसी आधार पे जो केमिकल प्रॉपर्टीज, जिसकी केमिकल प्रॉपर्टी सेम हो, वैसे इलेक्ट्रॉन्स एक ही ग्रुप में क्यों रखा गया है, क्यों हम दूसरे ग्रुप में नहीं रख सकते थे, क्यों? क्योंकि दूसरे ग्रुप में रखोगे और उसकी प्रॉपर्टीज सेम नहीं हो तो अब वहाँ पर कोई एलिमेंट उसके स्थान पे प्लेस पे आएगा नहीं। इसी वजह से कि जिसकी केमिकल प्रॉपर्टी सेम हो उसको एक ही ग्रुप में रखा गया था। इस आधार पे पीरियोडिक जो पीरियोडिक एलिमेंट्स का जो क्लासिफिकेशन है वो बहुत ईजी हो गया। इस, इस, इसी बेस पे हमने डिसाइड किया था कि जो केमिकल के जो केमिकल के जो एलिमेंट्स की जो केमिकल प्रॉपर्टीज है वो क्या होनी चाहिए, एक ग्रुप में सेम होनी चाहिए।